नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग आज में एक वीडियो लेकर आऊ हूँ जिसमें मैं बताऊंगा कि हम लोग कस्टमर की साइट पे काम कैसे करते हैं आप मेरी बात समझ रहे हो ना मैं मोस्ली आपको घर्ब के ऊपर अपनी किसी ना किसी दिवार पे ड्राइंग करके दिखाता था और आपको पता था कि ऐसे हम ट्राइंग करते लेकिन एक ओडर था जो मैंने किया है अभी तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि कस्टमर की सा कर दिख रहे होंगे कि मैंने ड्राइंग कर लिया है यह चाइनीज थी मैं चाइनीज रेस्टोरेंट का यैसे कोई चाइनीज फूड होता है वैसा थी मैं उसमें हमने नूडल्स एशिन फूड के बारे में यमी और कुछ वेजिटेबल्स बगारा बनाए है और जूस भी य आप देख सकते हैं मैंने सबसे पहले औरंज कलर से स्टार्ट किया है वीडियो मैंने थोड़ा फास्ट बनाया क्यूंकि पेंटिंग करने में दो दिन लग जाते हैं तो इतनी ज्यादे डीडेलिंग में अगर मैं बनाऊंगा तो वीडियो बहुत ही बड़ा बन जाएगा और मुझे नहीं लगता कि इतने बड़े वीडियो की जरूरत होती है आप इस चीज को समझ सकते हैं कि हम लोग ड्राइंग करने के बाद कलर कैसे फिल करते हैं और हम लोग दीरे दीरे एक बेसिक होने के बाद इनको थोड़ा थोड़ा इफेक्ट भी करेंगे अभी जब य लिए आपको पता चलता जाएगा यह कैलीग्राफी वर्क है और यह भी मैं आपको इसके बारे में भी बूरा ट्रेंड करूंगा आगे आने वाली वीडियो में आप टच में रहिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीचिए साइट्स पे हमें काम भी थोड़ा जल्दी करना होता है क्योंकि क्लाइंट को साइट जल्दी खाली करके देना होता है हम अपना काम करके चले जाते हैं तो उसके बाद ही उनका शोप का सेट अप लगता है इसलिए मैं ज्यादा तर वीडियो आपको डिटेलिंग में नहीं बता सकता जो के मैं साइट पे काम करता हूँ फिर भी मैं जितना हो सकेगा कोशिश करूँगा गाइस अभी आप देख सकते हैं कि ये पेंटिंग फाइनल हो चुका है और इसका ये फाइनल क्लिप है लास्ट में जो मैं आपको भी दिखा रहा हूँ आप देखेंगे कि जो कडाई बनाई है जिस पे वोक लिखा है उसमें भी एफेक्ट्स हैं और हर चीज में शुटी शुटी चीज में एफेक्ट्स हैं वो हम लोग करते रहते हैं उससे वो पेंटिंग ज्यादा अच्छी लगने लगती है तो ये पेंटिंग फाइनल हो गया है और बहुत अच्छे कलर निकल कर आए हैं ब्लैक के ऊपर और ये एक बार में नहीं दो तीन बार कोटिंग करने के बाद कलर निकल कर आते हैं क्योंकि ब्लैक जल्दी कवर नहीं होता उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और मेरा ये काम भी आपको पसंद आया होगा अपर ये वीडियो इससे आपको कुछ नगों सीखने को मिला होगा क्योंकि अभी मैं जल्द ही आने वाली वीडियो में और भी टेखनीक्स के बारे में और पिंटिंग वॉल पे कैसे बनाते उसके बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी शेयर करूंगा चलिए मिलेंगे एगली वीडियो में नमस्कार